हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम जिस कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है गोल्डमैन सैक्स। ओके, सो इस कंपनी के बारे में आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, काफ़ी अच्छे से हायर करती है, काफ़ी अच्छा पैकेज प्रोवाइड कराती है। तो जैसा कि आपको पता है कि एक भी पॉइंट मैं मिस नहीं करता और इसमें भी एक भी पॉइंट मिस नहीं करेंगे, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे, सब कुछ कंपनी के बारे में डिस्कस करेंगे, जॉब प्रोफाइल के बारे में डिस्कस करेंगे, सीटीसी के बारे में, हाइक्स के बारे में और वर्क कल्चर के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले कि गोल्डमैन सैक्स है क्या, तो ये एक इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म है। ओके, तो जितनी भी इस टाइप की कंपनीज होती हैं काफ़ी एग्रेसिव कंपनी माना जाता है इनको इंडस्ट्री में। अब एग्रेसिव का मतलब क्या होता है, जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ माइक्रोसॉफ्ट का, अडोबी का, तो इनमें जो वर्क होता है वो एग्रेसिव वर्क कल्चर वाली चीज़ नहीं होती है। अब एग्रेसिव वर्क कल्चर का मतलब ये होता है कि अरे ये चीज़ ऐसे करनी है, ये डेडलाइन पे है, ठीक है, या फिर हमें इस प्रोडक्ट को इतने पे करना ही है। एक वो आप समझ रहे हो, मतलब जो एक टाइट वर्क कल्चर टाइप का होता है वो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग फर्म्स में आपको जनरली देखने को मिलेगा। ठीक है, और इसी हिसाब से इस पर लर्निंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है, राइट। तो अगर मैं इस कंपनी के बारे में बात करूं सबसे पहले जॉब प्रोफाइल्स के बारे में, तो जॉब प्रोफाइल में जनरली ये आपको एनालिस्ट की प्रोफाइल प्रोवाइड कराती है। अब आपको कहीं ना कहीं ज़्यादातर इसकी जितनी भी प्रोफाइल मिलेगी, चाहे वो समर एनालिस्ट हो, टेक्निकल एनालिस्ट हो, लेकिन एनालिस्ट से संबंधित मिलेगी, राइट। जैसे और कंपनीज आपका software development engineer, software developer, software engineer hire करती है, सेम डेजिग्नेशन को ही आप मान सकते हो इस कंपनी में एज अ एनालिस्ट बोलकर उसको हायर किया जाता है। इनका वर्क क्या होता है, बेसिकली इनका वर्क होता है कि जो भी आपका प्रोजेक्ट असाइंड है उस प्रोजेक्ट को स्क्रैच से स्टार्ट करके उसको डेवलप करना। अब हो सकता है वो स्क्रैच से हो, कोड फिक्सिंग का हो या कोई और प्रोजेक्ट हो। जनरली आपको इसमें काम जो होता है वो इंक्लूड करता है, जब एज आप as a fresher analyst join करते हो तो आपको ज़्यादा डिज़ाइन में इन्वॉल्व नहीं किया जाता है। आपका जो काम रहता है वो ज़्यादातर होता है कि डॉक्यूमेंटेशन करना, कोड करना, टेस्टिंग वगैरह काम हो गया। तो ये सारे काम इस कंपनी में फॉलो किए जाते हैं as a junior level position, और इससे ज़्यादा चीज़ें मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता हूँ वीडियो में। अगर बात करूँ मैं इसके सीटीसी की, तो देखो सीटीसी इस कंपनी का काफ़ी ज़्यादा, मतलब काफ़ी ज़्यादा इसमें आपका वेरिएंस है। वेरिएंस कैसे है कि ये कंपनी सबसे पहले तो आई आई टी को अलग सीटीसी प्रोवाइड कराती है, नॉन आई आई टी को अलग कराती है, ठीक है। और इसका जो सीटीसी होता है ज़्यादातर नेगोशिएबल होता है। अगर आपको ऑफर लेटर आया तो आप उसमें नेगोशिएट करा सकते हैं। जैसे अगर आपको रिलोकेशन बोनस आया, अगर आपको मान लो 1.5 लिखा है जो जनरली इसका स्टैंडर्ड बोनस आता है, थोड़ी चीज़ें एक्सप्लेन करोगे, they can extend your relocation bonus to 3 lakhs. तो इस टाइप से इसका जो ऑफर होता है वो नेगोशिएबल होता है। तब भी मैं इसका एक जनरल ऑफर है वो मैं आपको बताता हूँ, जिसका स्टैंडर्ड ऑफर जो इस ईयर में देती है वो है इसका जो टोटल ओवरऑल पैकेज होता है वो होता है 25 लैक्स का, जिसमें 16 लैक्स आपका बेस होता है, राइट।
उसके बाद एक चार लाख रुपए का ये परफॉर्मेंस बोनस का कंपोनेंट यूज़ करते हैं। अब परफॉर्मेंस बोनस इस बात पर डिपेंड करता है कि आपको कितना मिलेगा, वो डिपेंड करता है आपके फीडबैक पर और रेटिंग पर। इसकी बातें हम वर्क कल्चर में करेंगे, तो इस पे आपका डिपेंड करता है कि आपको परफॉर्मेंस बोनस कितना मिलेगा। एक लाख तो मिनिमम आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो कि जनरली लोगों को मिल ही जाता है। रिलोकेशन की बात करूं तो रिलोकेशन बोनस आपको वन पॉइंट लैक्स टू थ्री लैक्स तक का मिलता है और ज्वाइनिंग बोनस भी आपको टू से थ्री लैक्स तक का मिलता है। तो इस प्रकार से इसका पच्चीस लाख का सीटीसी होता है। लेकिन इस कंपनी में स्टॉक्स इंक्लूड नहीं होते, तो हो सकता है अगर आपको कोई स्टॉक्स मिल रहे हो फॉर फोर ईयर फाइव ईयर, तो इस सीटीसी से एक्सक्लूड रहते हैं जो आपको फोर या फाइव ईयर के बाद मिलते हैं कंपनी में। तो उनकी हम ज़्यादा चर्चा नहीं करते, क्योंकि फाइव ईयर तक किसी फर्म में स्टे करना तो वो बात अलग है, वो आपको कंपनी में आपको पता पड़ जाएगा कि आपको कितने आर एस यू वगैरह मिल रहे हैं, वो आपको समझ में आ जाएगा ऑफर लेटर में। बट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि पंद्रह से बीस लाख के आपको स्टॉक्स भी मिल सकते हैं, ठीक है। अगर मैं आई I T की बात करूँ तो उनको काफ़ी हायर पैकेज मिलता है। उनका जो बेस पे होता है वो बेस पे अराउंड ट्वेंटी प्लस होता है गोल्डमैन में। अगर आप एज अ I I T N उसको ज्वाइन कर रहे हो तो आपका सी टी सी काफ़ी वेरी करता है, राइट। तो C T C I think मैंने कवर कर लिया है पूरा। सी टी सी के बाद वर्क कल्चर को कवर करते हैं कि भाई ये बारे में। तो यार देखो, अगर मैं वर्क कल्चर की बात करूं तो गोल्डमैन सैक्स का वर्क, वर्क कल्चर एक टिपिकल जैसा आपका होता है इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का, उसी वाले वर्क कल्चर को फॉलो करता है। काफ़ी काफ़ी एग्रेसिव वर्किंग है और वर्किंग के साथ आपकी लर्निंग एज काफ़ी अच्छी होती है। कंपनी का वर्क कल्चर काफ़ी अच्छा है, आपको टीम एनवायरनमेंट काफ़ी सपोर्टिव मिलेगा, मैनेजर्स काफ़ी सपोर्टिव मिलेंगे। कंपनी में जितने भी आपका, चाहे मैं बात करूँ टीम आउटिंग्स की बात हो, चाहे आपकी, चाहे आपकी अपर मैनेजमेंट से इंटरेक्शन की बात हो, आपको हर जगह पे ऐसा कभी फील नहीं आएगा कि आपको किसी चीज़ पे डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, ठीक है। कंपनी में फन एक्टिविटीज़, आउटिंग्स वगैरह होती रहती हैं। और साथ ही साथ में इस कंपनी में ये चीज़ अच्छी है कि जब आप इसको ज्वाइन करते हो आपको अंदर से एक अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा, यस कि that you are in top one, because इस कंपनी में सिलेक्शन लेना ऑब्वियसली काफ़ी टफ है। आपको एक रिस्पेक्टेबल पोजीशन मिलेगी, आपको कंपनी में भी रिस्पेक्ट मिलेगी और obviously companies really good to work with. अगर आप लर्निंग की बात करो तो लर्निंग कर्व भी कंपनी में काफ़ी अच्छी होने वाली है। अब वर्क कल्चर में अगर मैं हाइक्स वगैरह को इंक्लूड करूँ तो यार देखो, गोल्डमैन सैक्स में हाइक्स काफ़ी अच्छी हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इसमें आप अच्छे से काम कर रहे होते हो एग्रेसिव वर्क कल्चर में, तो ऑब्वियसली इसमें हाइक्स वगैरह भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती हैं। अगर मैं हाइक्स पर बात करूँ तो नॉर्मल प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी से आपको इस कंपनी में हाइक्स ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेंगी, ओके। अगर मैं बात करूँ एक रफ परसेंटेज की तो आप ऐसा मान सकते हो कि लगभग आपको बीस से तीस परसेंट तक की भी हाइक्स मिल सकती हैं और कंपनी में प्रमोशंस भी अच्छे अर्ली प्रमोशंस आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर मैनेज क्या, मेंटेन चीज़ क्या होती है कि गोल्डमैन सैक्स में फीडबैक वाली चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, राइट। तो आपका, आपका ऑब्वियसली परफॉर्मेंस पे डिसाइड होगा, सब चीज़ें डिसाइड होती है कि आपका परफॉर्मेंस कैसा है, उस हिसाब से आपकी चीज़ें डिसाइड होती हैं, राइट। तो आपको अपना, अगर आप अपना अच्छा परफॉर्मेंस मेंटेन करके चलोगे ऑब्वियसली फर्म में, अगर आप अपनी काम अच्छे से करोगे तो ये फर्म आपको उससे ज़्यादा ही चीज़ें प्रोवाइड करेगी ऑब्वियसली पे के मामले में। पे के मामले में कंपनी बहुत अच्छी है, ओके।
And work culture is also very supportive and good work culture. तो आई थिंक मैंने वर्क कल्चर भी डिस्कस कर ही लिया है। बात करूं अगर फर्म में आपको आना कैसे, तो सबसे ईजी वे है इंटर्नशिप करके पीपीओ लेना, ठीक है। इंटर्नशिप के इंटरव्यू इतने हार्ड नहीं है गोल्डमैन के, और उससे अगर आपको पीपीओ मिल जाता तो ऑब्वियसली आप कंपनी में जा सकते हो। ये काफ़ी एक अच्छा मूव हो सकता है कंपनी में सेलेक्ट होने के लिए। वरना on campus placement, on campus placement में कंपनी में फर्स्ट एक aptitude test with coding questions, then तीन टेक्निकल इंटरव्यू, फिर एक, एक मैनेजरियल राउंड आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आपके डेटा स्ट्रक्चर्स, एल्गोरिथम और साथ ही साथ में सीएस फंडामेंटल्स के सब्जेक्ट्स वगैरह चेक किए जाते हैं काफ़ी इन डेप्थ, राइट। अगर ऑफ कैंपस की बात करूँ तो जनरली ये कंपनी भी जनवरी से फरवरी के बीच में अपनी ज़्यादातर ऑफ कैंपस ड्राइव निकालती है हर हर साल समर एनालिस्ट पोजीशन के लिए, उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको एक चीज़ ये करनी पड़ेगी कि उसमें कंपटीशन काफ़ी हाई होता है, तो आपको जो एप्टीट्यूड वगैरह होगा वो बहुत अच्छा प्रिपेयर करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो एप्टीट्यूड का लेवल है, मैं एप्टीट्यूड पर इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप प्रोडक्ट बेस में जा रहे हो तो आप डेटा स्ट्रक्चर्स, एल्गोरिथम्स और सी एस फंडामेंटल्स तो सब में प्रिपेयर करोगे, लेकिन जो एप्टीट्यूड क्वेश्चंस का लेवल है इस कंपनी में काफ़ी हाई लेवल पूछा जाता है, तो आपको उसके लिए स्पेशली बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा, राइट। अगर मैं बात करूं ग्रोथ की तो ऑब्वियसली इसका ब्रांड नेम बहुत ही ज़्यादा बड़ा है आपकी सीवी पे। अगर आप बाद में किसी, अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में भी ऑफर को देखते हो या अपनी ही कंट्री में ऑफर को देखते हो तो आपका कैरियर एक बूस्ट मोड पे ऑन हो जाता है जब आप इस फर्म को ज्वाइन करते हो, क्योंकि आपके आगे की कैरियर ग्रोथ में आपको आगे की जो पोजीशन मिलने वाली है इतने बड़े ब्रांड नेम के साथ आप ये समझ सकते हो कि आपकी लाइफ बन जाती है। तो it is a very fantastic firm to work with obviously. And मैंने सारी डिटेल्स आई थिंक डिस्कस कर ली है इस वीडियो में। So I hope you like this video, और इसी प्रकार की और वीडियोस देखने के लिए आप कंपनी रिव्यू वाली प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो। And thank you so much for watching this video and make sure you subscribe this channel. Thank you.